Creature from the Black Lagoon उन्नीस सौ चौवन की अमेरिकी black and white 3D monster horror film है, जो विलियम एलांड द्वारा निर्मित और Jack Arnold द्वारा निर्देशित है। हैरी एसेक्स और आर्थर रॉस की पटकथा और मॉरिस जिम की कहानी है। इसमें Richard Carlson, Julia Adams, Richard Denning, Antonio Moreno, Nestor Paiva और विट बिसेल शामिल हैं। फिल्म की कहानी वैज्ञानिकों के एक समूह पर आधारित है जो Amazon के पानी में एक मछलीदार उभयचर ह्यूमनॉइड का सामना करते हैं। दी Creature, जिसे गिलमैन के नाम से भी जाना जाता है, का किरदार Ben Chapman ने जमीन पर और Ricou Browning ने पानी के अंदर निभाया था। Universal-International द्वारा निर्मित और वितरित Creature from the Black Lagoon का प्रीमियर 12 फरवरी उन्नीस सौ चौवन को Detroit में हुआ और इसे विभिन्न तिथियों पर क्षेत्रीय आधार पर रिलीज किया गया। ब्लैक लैगून के प्राणी को तीन आयामों में फिल्माया गया था और मूल रूप से ध्रुवीकृत प्रकाश विधि द्वारा प्रक्षेपित किया गया था। दर्शकों ने ग्रे पोलराइजिंग फिल्टर वाले व्यूअर पहने, जो आजकल सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले व्यूअर के समान है, क्योंकि 1950 के दशक की संक्षिप्त 3D film का चलन उन्नीस सौ तिरपन के मध्य में चरम पर था और उन्नीस सौ चौवन की शुरुआत में तेजी से खत्म हो रहा था। कई दर्शकों ने वास्तव में फिल्म को फ्लैट 2D में देखा था। आमतौर पर फिल्म शहर के बड़े थिएटरों में 3D में और छोटे पड़ोस के थिएटरों में फ्लैट में दिखाई जाती थी। 1975 में Creature from the Black Lagoon को लाल और नीले ग्लास एनाग्लिफ 3D प्रारूप में सिनेमाघरों में रिलीज किया गया था, जिसका उपयोग बीटा और वीएचएस वीडियो कैसेट पर 1980 के होम वीडियो रिलीज के लिए भी किया गया था। Amazon में एक भूविज्ञान अभियान ने डेवोनियन काल के जीवाश्म साक्ष्य को उजागर किया है, जो भूमि और समुद्री जानवरों के बीच सीधा संबंध प्रदान करता है। अभियान नेता डॉ कार्ल मैया अपने दो सहायकों को समुद्री जीव विज्ञान संस्थान के दौरे के दौरान शिविर में रहने का आदेश देते हैं। कार्ल अपने मित्र और पूर्व छात्र इचिथोलॉजिस्ट डॉ डेविड रीड से फिर मिला। डेविड कैलिफोर्निया में एक मछली घर में काम करता है, लेकिन हाल ही में वह लंगफिश का अध्ययन करने के लिए ब्राजील में कार्ल इंस्टीट्यूट में अतिथि रहा है। डेविड ने अपने मालिक आर्थिक रूप से जागरूक डॉ मार्क विलियम्स को कंकाल के शेष भाग की तलाश के लिए Amazon में वापसी अभियान के लिए धन देने के लिए राजी किया। कार्ल के शिविर छोड़ने के तुरंत बाद एक पिसिन उभयचर ह्यूमनॉइड, उसी प्रजाति का एक जीवित सदस्य जिससे जीवाश्म की उत्पत्ति हुई, अभियान के शिविर के बारे में उत्सुक हो जाता है। जब इसकी अचानक उपस्थिति सहायकों को डराती है तो वे घबरा जाते हैं और हमला करते हैं, और जवाब में क्रोधित प्राणी उन दोनों को मार देता है। समूह ट्रंप स्टीमर रीटा पर सवार होता है, जिसकी कप्तानी क्रस्टी लुकास करते हैं। अभियान में डेविड, कार्ल, मार्क, डेविड की प्रेमिका और सहकर्मी के लॉरेंस और एक अन्य वैज्ञानिक डॉ एडविन थॉम्पसन शामिल हैं। जब वे शिविर में पहुंचे तो उन्हें पता चला कि कार्ल के सहायकों को उस समय मार दिया गया था जब वह दूर था।
लुकास का सुझाव है कि यह संभवतः जगुआर द्वारा किया गया था, लेकिन अन्य अनिश्चित हैं। उस क्षेत्र की आगे की खुदाई में जहां कार्ल को जीवाश्म मिला, कुछ भी नहीं मिला। मार्क खोज छोड़ने के लिए तैयार है, लेकिन डेविड का सुझाव है कि शायद हजारों साल पहले तटबंध का बाकी कंकाल वाला हिस्सा पानी में गिर गया था और नदी की धारा में बह गया था। कार्ल का कहना है कि सहायक नदी एक लैगून में खाली हो जाती है। लुकास इसे ब्लैक लैगून कहते हैं, एक ऐसा स्वर्ग जहां से आज तक कोई नहीं लौटा। वैज्ञानिकों ने इसे जोखिम में डालने का फैसला किया, इस बात से अनजान कि कार्ल के सहायकों को मारने वाला उभयचर गिलमैन उन्हें देख रहा था। सुंदर के को ध्यान में रखते हुए जीव रीटा का पीछा करते हुए ब्लैक लैगून नदी तक जाता है। एक बार अभियान आने पर डेविड और मार्क लैगून फर्श से चट्टान के नमूने इकट्ठा करने के लिए गोता लगाने जाते हैं। उनके लौटने के बाद के तैरने जाता है और गिलमैन पानी के भीतर उसका पीछा करता है, जो फिर जहाज की ड्रैग लाइनों में से एक में कुछ देर के लिए फंस जाता है। यद्यपि वह भाग जाता है, प्राणी जाल में एक पंजा छोड़ देता है, जिससे उसके अस्तित्व का पता चलता है। गिलमैन के साथ बाद की मुठभेड़ों के बाद लुकास के चालक दल के सदस्यों की जान चली जाती है। The creature के पर हमला करता है और उसका अपहरण करने का प्रयास करता है, लेकिन उसे पकड़ लिया जाता है और रीटा पर एक पिंजरे में बंद कर दिया जाता है। यह रात के समय एडविन पर हमला करके भाग जाता है, जो इसकी रखवाली कर रहा था। एडविन ने लालटेन से प्राणी पर प्रहार किया और उसे भगा दिया, लेकिन वह गंभीर रूप से घायल हो गया। इस घटना के बाद डेविड ने फैसला किया कि उन्हें सभ्यता की ओर लौट जाना चाहिए। मार्क, जो प्राणी को पकड़ने या मारने का जुनूनी है, विरोध करता है। जैसे ही रीटा निकलने की कोशिश करती है, उन्हें पता चलता है कि गिलमैन ने गिरी हुई लकड़ियों से लैगून के प्रवेश द्वार को अवरुद्ध कर दिया है, जबकि अन्य लोग लट्ठों को हटाने का प्रयास करते हैं। पानी के भीतर अकेले ही जीव को पकड़ने की कोशिश करते समय मार्क को मौत के घाट उतार दिया जाता है। प्राणी फिर रीटा पर चढ़ जाता है और पीछे से काय के पास पहुंचता है। काई चिल्लाती है क्योंकि प्राणी उसे पकड़ लेता है और उसे अपनी गुफा में ले जाता है। डेविड, लुकास और कार्ल ने उनका पीछा किया, के को बचाया और Creature को गोलियों से छलनी कर दिया। यह लैगून में वापस चला जाता है, जहां इसका शरीर पानी की गहराई में डूब जाता है। कुल मिलकर यह काफी रोमांचक फिल्म है।